नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल NewsMarkets24 में। आज तेल मांग बढ़ने से सरसों तेज से जुड़ी बड़ी खबर के बारे में बताएंगे। तेल मिलों की लगातार खरीद के चलते घरेलू बाजार में गुरुवार को सरसों के भाव में लगातार दूसरे दिन तेजी देखी गई। जयपुर में कंडीशन वाली सरसों के दाम एक सौ पच्चीस रुपये बढ़कर छह हजार सात सौ रुपये प्रति क्विंटल हो गए, जबकि कोटा में यह तेजी दो सौ रुपये प्रति क्विंटल तक पहुंच गई। विदेशी बाजार में भी खाद्य तेलों की कीमतें लगातार दूसरे दिन बढ़ी। मलेशियाई पाम तेल के दाम दो परसेंट तक चढ़ गए और शिकागो में सोया तेल के भाव में भी सुधार दर्ज किया गया। इसी बीच डालियान में भी खाद्य तेलों की कीमतों में मजबूती देखी गई। विशेषज्ञों के अनुसार वैश्विक स्तर पर पाम तेल की बढ़ती मांग और सीमित उत्पादन के कारण इसकी आपूर्ति पर दबाव बढ़ा है, जिससे कीमतों में तेजी आ रही है। घरेलू बाजार में भी सरसों तेल की कीमतों में तीन दिनों से लगातार उछाल देखा जा रहा है और इसी दौरान सरसों खल के भाव में भी सुधार हुआ है। सरसों की प्रमुख उत्पादक राज्यों की मंडियों में दैनिक आवक में कमी आ रही है। व्यापारियों का कहना है कि निचले भाव पर स्टॉकिस्ट और किसान अपनी सरसों बेचने में रुचि नहीं दिखा रहे हैं, जबकि घरेलू बाजार में सरसों का स्टॉक भी कम हो गया है। हालांकि केंद्रीय पूल में सरसों का पर्याप्त भंडार बना हुआ है। खपत के मौसमी सीजन के कारण घरेलू बाजार में सरसों तेल की मांग अभी भी बनी रहेगी, लेकिन इसकी कीमतें आगे बढ़ेंगी या घटेंगी, यह काफी हद तक आयातित खाद्य तेलों के भाव पर निर्भर करेगा। देश भर की मंडियों में सरसों की दैनिक आवक घटकर दो दशमलव सात पाँच लाख बोरियों तक आ गई है, जबकि पिछले कारोबारी दिन में यह तीन लाख बोरी थी। इन आवकों में से राजस्थान की मंडियों में एक दशमलव चार शून्य लाख बोरी, मध्य प्रदेश में बीस हजार बोरी, उत्तर प्रदेश में पच्चीस हजार बोरी, पंजाब और हरियाणा में दस हजार बोरी, गुजरात में पंद्रह हजार बोरी और अन्य राज्यों की मंडियों में कुल पैंतालीस हजार बोरियों की आवक दर्ज की गई। खबर में सिर्फ इतना ही। इसी तरह के न्यूज़ जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और NewsMarkets24 देखते रहे।